हाँ जी, आज की वीडियो में हम बात करेंगे class 12th biology के ऊपर। गाइज जैसा कि आपको पता है, हम जो है pattern समझो सीरीज़ में यहाँ पर आपको अलग-अलग सब्जेक्ट्स के जो है पेपर्स की pattern समझाते हैं कि भाई किस टाइप के क्वेश्चंस आपको देखने को मिल सकते हैं। तो उसी कड़ी में आज की वीडियो में हम बात करेंगे 12th bio के ऊपर। अब देखिए यहाँ पर सबसे पहले आप स्ट्रेटजी समझिए biology की, ठीक है। मैंने यहाँ पर आपके पिछले कुछ सालों के पेपर्स को देखा, फिर ये बातें मैंने जो है मैं आपको बता रहा हूँ जो समझी हैं कि सबसे पहले यहाँ पर आपको एन सी ई आर टी की एक्सरसाइज जो है वहाँ से क्वेश्चन देखने को मिल सकते हैं, ठीक है। एन सी ई आर टी की जो एक्सरसाइज के क्वेश्चन है वो आप लोग ज़रूर करें। इसके अलावा आपको जो है पी वाई क्यूज़ भी देखने को मिलते हैं यहाँ पर biology में। इसके अलावा डायग्राम्स जो है उनका भी एक इम्पोर्टेंट रोल है, ठीक है। तो डायग्राम्स जो है इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट जैसे कि यहाँ पर रिप्रोडक्टिव सिस्टम वगैरह के हो गए, ठीक है, सेल्स वगैरह, ठीक है। तो इस टाइप के जो है यहाँ पर, यहाँ पर स्पर्म वगैरह, ठीक है, फैलोपियन ट्यूब वगैरह, जितने भी आपके इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट डायग्राम है हर एक चीज़ के, वो सारे के सारे जो है आपको यहाँ पर आने चाहिए, ठीक है। तो डायग्राम ज़रूर बनाने सीख लेना, नहीं आते तो, क्योंकि इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं डायग्राम्स, ठीक है, biology में। अब यहाँ पर हम pattern समझते हैं, ठीक है, और आपको important questions बताएंगे साथ साथ कि भाई किस टाइप के क्वेश्चंस आपको पेपर में देखने को मिलेंगे। तो वीडियो को आपको लास्ट तक देखना है, ये एक वीडियो देख के आपका biology का पेपर बहुत अच्छा हो जाएगा, ठीक है। इसके अलावा important questions की paid pdf है, biology के important question है जिसमें जिनको आप करके बहुत अच्छा स्कोर कर सकते हो। अगर आप वो खरीदना चाहते हो तो वो भी खरीद सकते हो। डिस्क्रिप्शन में आपको जो है एक व्हाट्सअप नंबर और एक टेलीग्राम लिंक मिल जाएगा, कहीं भी contact कर लो, या फिर व्हाट्सअप पे या फिर टेलीग्राम पे, ठीक है। वहाँ पर जो है आपको फिर बातचीत करके pdf जो है मिल जाएगी, आप लोग जो है यहाँ पर पेमेंट कर सकते हो, ठीक है। तो मोस्ट important questions की paid pdf आप लोग परचेज कर सकते हो अच्छी तैयारी के लिए। चलिए अब बात करते हैं यहाँ पर आपके पेपर pattern पे। तो देखिए सबसे पहले यहाँ पर जो है आपके इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शंस रहती हैं, ठीक है, हिंदी और इंग्लिश पे। तो ये आप लोग जो है यहीं पर पढ़ लें, पेपर में ना पढ़ें, टाइम वेस्ट ना करें, ठीक है। अब सबसे पहले यहाँ पर जो क्वेश्चन है वो देखिए कहाँ से है, ठीक है। टॉपिक पकड़ने हैं आपको, क्वेश्चंस जो हैं उनके टॉपिक पकड़ने हैं, उन्हीं टॉपिक से क्वेश्चंस आएंगे, ठीक है। मैं ये नहीं कह रहा कि क्वेश्चन देख लो और वही क्वेश्चन रट लो, नहीं, टॉपिक्स पकड़ो कि भाई ये टॉपिक है, अब इस टॉपिक से कैसा भी क्वेश्चन आ सकता है लेकिन आएगा इसी टॉपिक से, ठीक है। तो उससे आपको क्या होगा, इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट टॉपिक पता चल जाएंगे और उनके क्वेश्चंस पता चल जाएंगे, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए आईयूडी, ठीक है, इंट्रा यूटेराइन डिवाइसेस जो है वहाँ से क्वेश्चन आया हुआ है, ठीक है। तो इसके बारे में आपको पता होना चाहिए सारी चीज़ें, ठीक है भाई, कौन सा मेटल यूज़ होता है, कौन कौन सी डिवाइसेस वगैरह हैं, ठीक है, समझ पा रहे हो, इसके बारे में सारी नॉलेज होनी चाहिए, फिर आप जो है ये क्वेश्चन आराम से कर दोगे, ठीक है। इसके बाद फिनाइल कीटोन्यूरिया, ठीक है, इसके एक उदाहरण बताना है, यानी कि छोटे क्वेश्चन आप लोग देख सकते हो, जिन जिन यहाँ पर टॉपिक्स से हैं वो टॉपिक्स आपको आने चाहिए, ठीक है। डीएनए आरएनए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है। यहाँ पर देख सकते हो डीएनए फिंगरप्रिंटिंग का क्वेश्चन है जो कि एक मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है। डीएनए फिंगरप्रिंटिंग आप लोग जरूर पढ़ें इसके बारे में, ठीक है, समझ पा रहे हो। होमोसैपियंस वगैरह इनके बारे में अच्छे से पढ़ लें, ओके, इसके अलावा आप लोग देख सकते हो यहाँ पर जितने भी छोटे क्वेश्चन है, ठीक है, मैं कह रहा हूँ दोनों यहाँ पर जो सेट दिए गए हैं प्रैक्टिस पेपर्स, ठीक है, बोर्ड की तरफ से, उनके जो छोटे क्वेश्चन हैं अगर आप वो भी पढ़ लेते हो तो भाई ईजिली जो है छोटे क्वेश्चन आपके हो जाएंगे, ठीक है। अब बड़े क्वेश्चंस में देखिए pattern समझने का है तो हम बड़े क्वेश्चंस खोल लेते हैं, छोटे क्वेश्चंस आप लोग कर लोगे, ठीक है। अब बड़े क्वेश्चन में देखिए यहाँ पर write briefly about self incompatibility, ठीक है। तो सेल्फ इनकॉम्पेबिलिटी जो है इसके बारे में आपको पढ़ना है, ठीक है, अच्छे से कर लेना है। इसके बाद देखिए third question, write a short note on G I F T, ठीक है, गैमेट इंट्राफेलोपियन ट्रांसफर, ठीक है। तो यहाँ पर जो है ऐसी जो टेक्निक्स हैं सारी की सारी आपको पढ़ लेनी है, ठीक है, चाहे वो जी I F T हो, जेड I F T हो, आई वी एफ वगैरह हो, ठीक है। यानी कि मेन टॉपिक पकड़ना है, जैसे कि रिप्रोडक्शन, फर्टिलाइजेशन, ठीक है, तो वहीं से हैं ये सारे के सारे क्वेश्चंस, ठीक है। तो फर्टिलाइजेशन वगैरह इसके बारे में आपको कंप्लीट डीप स्टडी कर लेनी है, एक आध क्वेश्चन आपको जरूर देखने को मिलेगा, ठीक है। सारे के सारे यहाँ पर जो टेक्निक्स वगैरह हैं उनके बारे में अच्छे से पढ़ लेना है, ओके। इसके बाद S T D most important है, ठीक है। एस टी डी का जो क्वेश्चन है वो आपको ज़रूर देखने को मिलेगा, चाहे वो एम सी क्यू में मिलो, ठीक है। जैसे पहला क्वेश्चन था ना आई यू डी का, वहाँ पर एस टी डी का क्वेश्चन देखने को मिल सकता है, ठीक है, या फिर यहाँ पर देखिए दो नंबर में मिल सकता है। तो एस टी डी जो है उसके बारे में डीप स्टडी कर लेनी है, ठीक है। सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज यही होता होगा एस टी डी, और क्या है। तो इसके बाद हम आगे चलते हैं, how sex determination occurs in birds, ठीक है। अब यहाँ पर बर्ड्स है तो आपसे क्या पता यहाँ पर ह्यूमन्स या फिर एनिमल्स वगैरह के बारे में पूछ ले, ठीक है। तो आपको जो है टॉपिक पकड़ना है, ठीक है। इसके बाद ये क्वेश्चन देखिए, differentiate between food chain and food web, ठीक है। अब ये टॉपिक जो है मोस्ट इंपॉर्टेंट है, कई बार आता है, ठीक है, biology में। मैंने जब प्रीवियस ईयर पेपर देख रहा था आपके, तब भी मैंने देखा, तो ये क्वेश्चन क्या पता आपकी बार सेम टू सेम आपके पेपर में भी आ जाए, ठीक है। तो इसके बारे में जरूर पढ़ लेना, फूड चेन फूड वेब, ठीक है। इसके बारे में डिफरेंस या फिर ये जो है अलग अलग एक्सप्लेन करवा लेते हैं कई बार, डिफ्रेंशिएट यहाँ पर दे रखा है, पेपर में आ जाए एक्सप्लेन फूड चेन या फिर डिफाइन फूड चेन या फिर फूड वेब, ठीक है। तो कहने का मतलब क्या है, हर तरीके से एक क्वेश्चन को पढ़ना है, ठीक है। इसके अलावा आपको एक चीज़ ध्यान रखनी है, जहाँ जहाँ जिन जिन टॉपिक्स से ये क्वेश्चन है उन टॉपिक्स पे ज़्यादा ध्यान देना है, ठीक है। समझ पा रहे हो, यही है pattern समझना कि भाई किस टॉपिक से क्वेश्चन है उस टॉपिक को अच्छे से पढ़ लिया जाए, फिर आपको उस टॉपिक से कोई दिक्कत नहीं आती, कैसा भी क्वेश्चन पूछ लिया जाए, ठीक है। इसके बाद आगे चलते हैं। आगे यहाँ पर आप लोग देख सकते हो ट्रांसजेनिक एनिमल्स वगैरह के क्वेश्चन है, तो ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। इसके बाद देखिए डायग्राम आ गया है, ठीक है, draw well level diagram of mature embryo, ठीक है। अब मैंने आपको पहले ही बता दिया कि भाई डायग्राम्स जो है biology में एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं, ठीक है। जितने भी इंपॉर्टेंट डायग्राम्स है वो सारे पढ़ लो, आपके पाँच नंबर जो है पक्के हो जाएंगे पेपर में, ठीक है। यहाँ पर दे रखा है, ये भी पढ़ लेना। इसके अलावा रिप्रोडक्टिव सिस्टम जो है मेल फीमेल उनका, ठीक है। इसके अलावा स्पर्म का स्ट्रक्चर, फैलोपियन ट्यूब का, ठीक है, पोलन ग्रेन्स वगैरह के डायग्राम, यानी कि जितने भी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट है, ठीक है, जो प्रीवियस ईयर में आते रहते हैं उनके डायग्राम्स जरूर पढ़ लो। पेपर में जो है एक दो डायग्राम्स आपको जरूर देखने को मिलेंगे, ठीक है।
इसके अलावा लॉ ऑफ डोमिनेंस, ठीक है, मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है लॉ ऑफ डोमिनेंस, तो ये भी आप लोग ज़रूर कर लें, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पर देख सकते हो नेचुरल सिलेक्शन वगैरह, ठीक है, ट्रीटमेंट ऑफ कैंसर, ये क्वेश्चन देख सकते हो। ये क्वेश्चन देखिए, मैंने जब आपके यहाँ पर मैं इस वीडियो की तैयारी कर रहा था, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस देख रहा था, तब भी मैंने ये क्वेश्चन कई बार देखा, ठीक है। तो मोस्ट important question है ये, क्वेश्चन आपको ज़रूर पढ़ना है, ठीक है, ज़रूर तैयार कर लेना है कि आपका आ जाए, ठीक है, समझ पा रहे हो। इसके अलावा यहाँ पर give details of causative agents वगैरह देख सकते हो, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है। बीटी कॉटन ये भी बहुत बार आता है, तो ये भी यहाँ पर आप पढ़ लें। इसके बाद देखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक आ गया है एक बायोडाइवर्सिटी, ठीक है भाई, मोस्ट मोस्ट मोस्ट, जितनी बार मोस्ट बोलूँ उतना ही कम है ये टॉपिक भाई। अगर आपने अब तक तैयार नहीं किया है तो अभी कर लो, आज ही ये वीडियो छोड़ दो यहीं पर, अभी खोलो बायोडाइवर्सिटी और अच्छे से पढ़ो, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर जो है आपको पाँच छः नंबर का काम पक्का देखने को मिल सकता है। अब यहाँ पर जो क्वेश्चन दे रखा है जरूरी नहीं यही क्वेश्चन आए, इस टाइप के और क्वेश्चन आ सकते हैं। जैसे यहाँ पर दे रखा है explain three major causes of biodiversity loss, ठीक है, कॉन्सिक्वेंसेज आ सकती हैं, ठीक है, समझ पा रहे हो, सिग्निफिकेंस पूछा जा सकता है, ठीक है, यानी कि आपको जो है यहाँ पर पढ़ना है कि भाई किस टाइप की चीज़ें हैं, ठीक है, समझ पा रहे हो। कंजर्वेशन पूछी जा सकती है कि भाई कैसे कंजर्व किया जाए, यानी कि बायोडाइवर्सिटी जो है उसका कंप्लीट टॉपिक आप लोग पढ़ लो, ठीक है, जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस वगैरह हैं। इसके बाद हम आगे चलते हैं मेंस्ट्रुअल साइकिल, ठीक है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट। इसके अलावा यहाँ पर आप देख सकते हो जो अगला क्वेश्चन है वो देख सकते हो आप लोग, ओजेनेसिस, ठीक है, और स्पर्मेटोजेनेसिस, ठीक है, थोड़े यहाँ पर टिपिकल से नाम है, ठीक है, देख लेना। तो कहने का मतलब क्या है, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। इसके बाद हम बात करें डीएनए का क्वेश्चन देख सकते हो, ठीक है, डीएनए आरएनए जो है मोस्ट इंपॉर्टेंट है, जरूर आएगा एक क्वेश्चन, ओके। और पाँच नंबर का क्वेश्चन है, छोटा मोटा भी नहीं। इसके अलावा यहाँ पर देख सकते हो लैक ऑपरेन वगैरह के क्वेश्चन, ठीक है, पीसीआर, ठीक है, पीसीआर वगैरह, ठीक है, पॉलीमराइज चेन रिएक्शंस होती है पीसीआर, तो इनका भी जो है क्वेश्चन आपको देखने को मिल सकता है। इनकी जो प्रोसेस है भाई कैसे होती हैं, ठीक है, डीएनए आरएनए रेप्लिकेशन कैसे होता है, इसकी जो है एप्लीकेशंस क्या हैं, यानी कि आपको टॉपिक पकड़ के उस टॉपिक से कैसे कैसे क्वेश्चंस आ सकते हैं, ये चीज़ें देखनी होती हैं, ठीक है। अब पीसीआर है, इससे जो है इसकी प्रोसेस पूछ ली जाए, डीएनए आरएनए रिप्लिकेशन के बारे में पूछ लिया जाए, इसकी एप्लीकेशंस पूछ ली जाए, तो आपको जो सारी चीज़ें पता होनी चाहिए। कहने का मतलब ये है, ठीक है। इसके अलावा इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की बात करूं तो जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स मैंने आपके प्रीवियस ईयर पेपर्स को पढ़ के जो निकाले हैं, खोज के, वो देखिए। बायोडाइवर्सिटी मोस्ट इंपॉर्टेंट, ठीक है, फर्टिलाइजेशन, ठीक है, इसमें चाहे डबल फर्टिलाइजेशन आ जाए, उसकी सिग्निफिकेंस आ जाए, तो फर्टिलाइजेशन डबल फर्टिलाइजेशन वगैरह मोस्ट इंपॉर्टेंट, ठीक है। बर्थ कंट्रोल, इकोलॉजिकल सक्सेशन, ठीक है, डीएनए फिंगरप्रिंटिंग, ग्लोबल वार्मिंग, ठीक है, स्ट्रक्चर्स वगैरह, स्पर्म वगैरह, फैलोपियन ट्यूब वगैरह के, ठीक है, डिफॉरेस्टेशन, रिफॉरेस्टेशन, एसटीडी, ठीक है, छोटी छोटी टर्म्स पूछी जा सकती हैं, जीन वगैरह, ठीक है, करेक्टर वगैरह, ट्रेट वगैरह, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें जो बोल रहा हूँ ध्यान से सुन लो, ठीक है। आईयूडी, पीसीआर, गिफ्ट, बीओडी, ठीक है, ये सारी की सारी चीज़ें जो है मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो मैंने यहाँ पर आपको जो है इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी बता दिए हैं, टॉपिक्स भी बता दिए हैं, ठीक है, और आपको स्ट्रेटजी भी बता दी कि भाई आपको एनसीईआरटी का एक्सरसाइज से क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, पीवाईक्यूज मैंने आपको बता ही दिए, ठीक है। एक बार फिर से रिपीट कर रहा हूँ, ध्यान से सुन लेना, ठीक है, लिख लो अगर नहीं लिख रहे हो तो लिख लो, ठीक है। फर्टिलाइजेशन का टॉपिक, ठीक है, fertilization, double fertilization, biodiversity most important, biodiversity loss, ठीक है, कंजर्वेशन इसकी, global warming, ecological succession, triple fusion, ठीक है, pollen grains, sperm, fallopian tube, reproductive system, ठीक है, birth control, DNA RNA, fingerprinting, ठीक है, डिफॉरेस्टेशन, एसटीडी, आईयूडी, पीसीआर, ठीक है, बीओडी, ये सारे की सारी चीज़ें जो है मोस्ट इंपॉर्टेंट है। इनसे पूरा पेपर आपको देखने को मिलेगा, इनसे बाहर जो है नहीं जाएगा। तो अगर आप लोग इनको पढ़ लेते हो तो ईजिली जो है अच्छे नंबर यहाँ पर ला सकते हो। अब ये तो हो गया सेट ए। इसके अलावा अब आपको क्या करना है, सेट बी जो है उसकी भी यहाँ पर जो है ओपन करनी है pdf, ठीक है, अपने फ़ोन में डाउनलोड कर लेना HBSE के ऑफिशियल वेबसाइट से, और उसके भी क्वेश्चन जो है उनको भी प्रैक्टिस करना है। यानी कि यहाँ पर दो प्रैक्टिस सेट दिए हैं बोर्ड ने, इन दोनों के ए टू जेड क्वेश्चन आप लोग एक बार अपनी नोटबुक में निकाल के देख लो लिख के, ठीक है, समझ गए। और जो चीज़ें बताई उनको फॉलो कर लो, आपका पेपर जो है सबसे अच्छा पेपर होगा अब तक का, ठीक है। और इसके अलावा इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की पेड pdf को मैंने आपको बता ही दिया, आप लोग जो है खरीद सकते हो। तो ये थी आज की वीडियो, आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। फिर मिलते हैं, जय हिंद।